Hello dear students, once again welcome back to our channel gyanlab NCERT। आज हम आपका टॉपिक खत्म करने वाले हैं sexual reproduction in flowering plants. तो आज हमारे जो लास्ट के दो टॉपिक्स बचे हैं apomixis एंड Polyembryony, ये दोनों टॉपिक हम डिटेल में डिस्कस करके we will finish this chapter and now we will have a full menti quiz of this chapter. इस पूरे चैप्टर का मेंटी क्विज हम लेने वाले हैं once we finish this chapter. एक मेंटी क्विज हमने ऑलरेडी ले लिया है, एक मेंटी क्विज हम लेंगे और आपको जो भी अपडेट है कब होने वाला है मेंटी क्विज वो हम अपने Telegram ग्रुप पर आपको बता देंगे। Apomixis स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा चीज डिस्कस करना चाहूंगी which is related to our topic. देखो, रिप्रोडक्शन को अगर हम डिफाइन करें तो रिप्रोडक्शन के हमने दो टाइप्स पढ़े हैं, एक है sexual reproduction और एक है asexual reproduction. So let me just write it for you. यहाँ पर मैंने लिख दिया sexual reproduction और यहाँ पर मैंने लिख दिया असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब sexual reproduction का मतलब क्या होता है? फ्यूजन ऑफ गैमेट्स, जहां पर आपको दो मेल गैमेट्स दिखाई देते हैं या एक मेल गैमेट एक फीमेल गैमेट, मतलब दो मेल गैमेट प्लांट्स में बनते हैं, फिर उसमें से एक मे, एक मेल गैमेट फीमेल एक्सेल के साथ रिप्रोड्यूस करता है, फ्यूज करता है, और एक मेल गैमेट सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज करता है, what ever it is. तो sexual reproduction में बेसिकली गैमेट्स का फ्यूजन होता है और आपको जो ऑफस्प्रिंग मिलता है उसमें हमको वेरिएशन यानी कि वैरायटी देखने को मिलती है, ठीक है। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन को बेसिकली क्या बोला जाता है? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन दो टाइप के होते हैं। एक होता है आपका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, यानी कि प्लांट के पार्ट से आपको अलग अलग ऑर्गन्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि रूट से कोई नया प्लांट ग्रो हो रहा है वेजिटेटिव पार्ट से, स्टेम से कोई नया प्लांट ग्रो हो रहा है, लीफ से कोई नया प्लांट ग्रो हो रहा है, तो उसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। और दूसरा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो तरीका है वो है अगैमोस्पर्मी। दूसरा तरीका कौन सा है? अगैमोस्पर्मी। अगैमोस्पर्मी वर्ड का मतलब क्या होता है बच्चों? देखो इधर पे, अगैमोस्पर्मी वर्ड का मतलब क्या होता है? Agamospermy basically means, let me just write it for you, agamospermy, yes. अ मतलब क्या होता है? ए, ए मींस एब्सेंट, ए मतलब क्या होता है? एब्सेंट, यानी कि विदाउट। ए मतलब क्या होता है? विदाउट। गैमो मतलब क्या होता है? मैरिज, या इसको सिंपल भाषा में अगर हम बोलें फ्यूजन। विदाउट मैरिज या विदाउट फॉर्मेशन आपको क्या देखने को मिलता है? सीड का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? सीड का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। So agamospermy is a type of asexual reproduction जहां पर हमको विदाउट फ्यूजन ऑफ गैमेट्स क्या देखने को मिल रहा है? सीड का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। सो अगैमोस्पर्मी को बेसिकली दूसरा नाम क्या दिया गया है? अगैमोस्पर्मी को दूसरा नाम दिया गया है apomixis. Apomixis मतलब क्या होता है? मिक्सिस यानी कि फ्यूजन, मिक्सिस यानी कि फ्यूजन, और अपो मतलब क्या होता है? विदाउट फ्यूजन, या जब सेम सेल्स, सेम सेल्स आपस में ही एक दूसरे के साथ फ्यूज कर लेते हैं और हमको सेम पेरेंट के जैसा सीड देते हैं। The seed obtained, the seed obtained is identical to the parent, the seed obtained is identical to The parent. तो ऐसे फिनोमिनन को हम बोलते हैं apomixis. तो apomixis भी एक टाइप का sexual reproduction ही है। तो अगेमोस्पर्मी को आप क्या बोल सकते हो, it is formation of seed without fusion. और असेक्सुअल reproduction का दूसरा नाम मीनिंग क्या होता है बच्चा, apomixis. अगेमोस्पर असेक्सुअल reproduction का दूसरा नाम क्या है, apomixis. और sexual reproduction को हम क्या बोलते हैं, एम्फीमिक्सिस। एम्फी मतलब क्या होता है, डिफरेंट गैमेट्स का फ्यूजन। मिक्सिस वर्ड का मतलब होता है फ्यूजन और एम्फी यानी कि डिफरेंट गैमेट्स, ठीक है। तो अब देखो, अब अगैमोस्पर्मी के भी दो टाइप्स मैं आपको बताना चाहूंगी। अगैमोस्पर्मी के दो टाइप्स होते हैं। सबसे पहले तो ये टर्म्स कभी-कभी नीट में पूछे जाते हैं, कभी-कभी नहीं भी पूछे जाते, बट आपको ये पता होना जरूरी है because it is directly connected with your topic जो हम आज कवर करने वाले हैं। सो अगैमोस्पर्मी के हमको दो टाइप देखने को मिलते हैं, एक होता है अपोस्पोरी और एक होता है अपोगैमी। दो कौन से कौन से टाइप्स होते हैं, अपोस्पोरी एंड अपोगैमी। अब अपोस्पोरी मतलब क्या होता है, बेसिकली अपोस्पोरी में देखो हमारा जो ओव्यूल है, इधर देखो मैं आपको ओव्यूल ड्रॉ करके बता रही हूँ। हमारा जो ओव्यूल है, इस ओव्यूल के अंदर जो एम्ब्रियो सैक था, एम्ब्रियो सैक सॉरी ये अपना ओवरी है, ओवरी के अंदर अपना ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर अपना जो एम्ब्रियो सैक था, इस एम्ब्रियो सैक के अगल बगल में जो न्यूसेलस के सेल्स थे, यहाँ पर देखो, यहाँ पर अपने न्यूसेलस के सेल्स थे जो कि न्यूसेलस के सेल डिप्लॉइड होते हैं। क्या लिखा मैंने यहाँ पर, ये न्यूसेलस का सेल है, ये डिप्लॉइड होता है। फिर इसकी जो इंटीग्यूमेंट लेयर थी, अपने ओव्यूल की जो इंटीग्यूमेंट्स की लेयर थी, यहाँ पर ये जो इंटीग्यूमेंट्स की लेयर थी, ये इंटीग्यूमेंट्स की लेयर भी क्या होती है, डिप्लॉइड होती है। तो मैं यहाँ पर वो भी लिख देती हूँ कि इंटीग्यूमेंट्स की लेयर कैसी होती है। एक मिनट रुक जाओ। हाँ, इंटीग्यूमेंट, इंटीग्यूमेंट्स की लेयर कैसी होती है, ये भी डिप्लॉइड होती है, ठीक है। सिर्फ अंदर का जो एम्ब्रियो सैक होता है, हमारा अंदर का जो एम्ब्रियो सैक होता है, only that embryo sac is haploid in nature, क्योंकि उसके पास एग सेल होता है। सो ये अपना एम्ब्रियो सैक है और एम्ब्रियो सैक कैसा है, ये हैप्लॉइड है नेचर में। तो बेसिकली सीड फॉर्मेशन के अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे sexual reproduction करके सीड फॉर्म होगा या असेक्सुअल reproduction से सीड फॉर्म होगा। जब असेक्सुअल reproduction यानी कि apomixis के वजह से सीड का फॉर्मेशन होता है, तो हमको दो टाइप का फॉर्मेशन देखने को मिलता है, दो टेक्निक्स देखने को मिलती है, एक अपोस्पोरी और एक अपोगेमी। तो अपोस्पोरी में बेसिकली क्या होता है, अपोस्पोरी में आपको क्या देखने को मिलता है बेटा, यहाँ पर देखो मैं लिख रही हूँ, it is the development of gametophyte, it is the development of gametophyte from sporophyte. देखो गैमेटोफाइट मतलब क्या होता है, हैप्लॉइड सेल, और स्पोरोफाइट मतलब क्या होता है, आपका डिप्लॉइड सेल। जैसे स्पोर्स, माइक्रोस्पोर्स, मेगास्पोर्स, ये सारे megaspore mother cell, microspore mother cell, ये आपके डिप्लॉइड सेल्स हैं। सो अपोस्पोरी में क्या होगा, अपोस्पोरी में आपका जो गैमेटोफाइट है वो कैसे डेवलप होगा, डायरेक्टली फ्रॉम स्पोरोफाइट। मतलब अगर मैं नॉर्मल कंडीशन की बात करूं अगर मैं नॉर्मल केस की बात करूं तो नॉर्मली हमको क्या देखने को मिलता है, हमारे पास कोई एक गैमेट है, हमारे पास कोई एक गैमेट है, मैं एकदम नॉर्मल केस की बात कर रही हूँ। समझो सबसे पहले तो हमारे पास क्या देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर, हमारे पास कोई स्पोरोफाइट का सेल है, ठीक है, हमारे पास कोई स्पोरोफाइट का सेल है जो डिप्लॉइड है। जब इसमें मियोसिस होगा तो मियोसिस की वजह से आपको भी पता है कि हेप्लॉइड सेल्स का जनरेशन होता है। तो जब स्पोरोफाइट में मियोसिस होता है तो आपको ढेर सारे हेप्लॉइड सेल्स देखने को मिलते हैं, ढेर सारे गैमेट्स देखने को मिलते हैं। और ये गैमेट्स कैसे होते हैं, हेप्लॉइड होते हैं। So this is haploid in nature. But ये तो नॉर्मल कंडीशन में हुआ ना, ये तो नॉर्मल कंडीशन में हुआ। हम अपोस्पोरी की बात कर रहे हैं। अब अपोस्पोरी में क्या होता है, अपोस्पोरी में आपको कुछ इस तरीके की पिक्चर दिखाई देती है। ये देखो नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा, आपके पास जो भी आपका स्पोरोफाइट सेल है, यानी कि जो भी मदर सेल है, जो भी स्पोरोफाइट सेल आपके पास है, ये मियोसिस करेगा। ये देखो कंटिन्यूअस मियोसिस करेगा और मियोसिस करके ये आपको सीड डेवलपमेंट करके देगा। सो this is तो नॉर्मल रिप्रोडक्शन। लेकिन apomixis में क्या होता है, आपका जो मदर सेल है ये बिना मियोसिस के, जब ये बिना मियोसिस के आपको सीड डेवलप करके देता है तो इसको हम बोलते हैं अपोस्पोरी या apomixis बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, apomixis. तो अपोस्पोरी में हमको क्या देखने को मिलता है बच्चों, अपोस्पोरी में हमारा जो स्पोरोफाइट है, हमारा जो स्पोरोफाइट है, ये स्पोरोफाइट बिना मियोसिस के, ये स्पोरोफाइट विदाउट मियोसिस, क्या लिख रही हूं मैं यहाँ पर ध्यान से देखो, विदाउट मियोसिस जब ये डायरेक्ट डेवलपमेंट दिखा देता है, जब ये विदाउट मियोसिस डायरेक्ट डेवलपमेंट दिखा देता है डायरेक्ट एंडोस्पर्म यूज करके, यानी कि आपके न्यूसेलस के सेल्स, न्यूसेलस के सेल्स डायरेक्ट एंडोस्पर्म यूज करके सीड बन जाएंगे, या इंटीग्यूमेंट्स के सेल डायरेक्ट एंडोस्पर्म यूज करके सीड बन जाएंगे। तो ऐसे केस में हमको क्या देखने को मिलता है, डिप्लॉइड सीड देखने को मिलता है। ऐसे केस में हमको क्या देखने को मिलता है, जो गैमेटोफाइट हमको मिला है, यहाँ पर ये जो गैमेटोफाइट हमको मिला है, ये गैमेटोफाइट कैसा होगा, it will be diploid in nature. ये गैमेटोफाइट कैसा होगा, डिप्लॉइड इन नेचर। तो आपको नीट में एक क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि कौन से प्रोसेस में, कौन से प्रोसेस में आपको डिप्लॉइड सीड देखने को मिलता है, कौन से प्रोसेस में आपको डिप्लॉइड सीड देखने को मिलता है, सीड डिप्लॉइड कौन से केस में, मतलब गैमेट कौन से केस में आपको डिप्लॉइड देखने को मिलते हैं। तो आपका जो आंसर है वो किस तरीके से होगा, यस एवरीबडी, यस, आपको इस तरीके से पता चलेगा कि ये जो आपका स्पोरोफाइट है, ये जो आपका स्पोरोफाइट है, ये स्पोरोफाइट बिना मियोसिस के आपका गैमेट बना रहा है और ये गैमेट आपको डिप्लॉइड गैमेट मिला है। सो डिप्लॉइड गैमेट आपको कौन से केस में देखने को मिलता है, अपोस्पोरी के केस में। हम बार बार बोल रहे हैं गैमेट्स हमेशा हेप्लॉइड होते हैं, गैमेट्स हमेशा क्या होते हैं, हेप्लॉइड होते हैं। लेकिन अगर आपको डिप्लॉइड गैमेट मिला है यानी कि उसमें अपोस्पोरी हुआ है, यानी कि मियोसिस नहीं हुआ है, डायरेक्ट स्पोर सेल आगे जाके आपका सीड बन गया या आपका गैमेट बन गया। तो ऐसे टाइप के रिप्रोडक्शन को हम बोलते हैं अपोस्पोरी। अब नेक्स्ट आता है अपोगेमी। नेक्स्ट कौन सा आता है? अपोगेमी। तो अपोगेमी की अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या होगा कि आपका जो गैमेटोफाइट है इससे आपको स्पोरोफाइट देखने को मिलेगा। यानी कि अपोगेमी में हम क्या लिख सकते हैं, ठीक है, रुको मैंने नोट्स बनाए, मैं वहीं से आपको बता रही हूँ। सो अपोगेमी में क्या होता है, डेवलपमेंट ऑफ स्पोरोफाइट। इसमें हमको क्या देखने को मिलता है, डेवलपमेंट ऑफ स्पोरोफाइट, ठीक है। देखो आप भी अपने NCERT की बुक में इस तरीके से ऐसे नोट्स बना सकते हो जो आपको एग्जाम्स में रिवीजन करने के लिए हेल्प करते हैं। आपके NCERT की बुक्स में यहाँ पर इतना सारा स्पेस दिया होता है, यहाँ पर इतना सारा स्पेस दिया होता है। You can use your spaces to make your own notes, ठीक है। तो कोई पॉइंट मिस ना हो जाए, वैसे तो कॉन्सेप्ट्स मुझे याद है लेकिन कोई पॉइंट मिस ना हो जाए इसलिए लिख कर रखना बेटर होता है। और मैं हमेशा बोलती हूँ मेंडल का एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल क्यों हुआ था, क्योंकि उन्होंने अपने पास रिटर्न डेटा मेंटेन किया था। तो अपोगेमी में क्या होता है, अपोगेमी में आपका जो स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट है वो कैसे होता है, it develops from gametophyte. यानी कि आप, आपके पास हेप्लॉइड गैमेट है, आपके पास हेप्लॉइड गैमेट है, हेप्लॉइड गैमेट से आपको हेप्लॉइड स्पोरोफाइट देखने को मिल रहा है। तो अब ये कैसे होगा, नॉर्मल केसेस की अगर हम बात करें तो नॉर्मल केसेस में हमको क्या देखने को मिलता है, देखो यहाँ पर देखो लिखते हैं, नॉर्मल केसेस में हमको क्या देखने को मिलता है कि हमारा जो गैमेटोफाइट है, ठीक है, हमारा जो गैमेटोफाइट है ये गैमेटोफाइट हेप्लॉइड है, ये गैमेटोफाइट कैसा है, it is haploid in nature. जब ये Sexual reproduction करेगा, जब ये Sexual reproduction करके फर्टिलाइजेशन करेगा तो हमको जो सीड मिलेगी या स्पोरोफाइट मिलेंगे वो डिप्लॉइड होंगे। जो सीड या स्पोरोफाइट मिलेंगे वो कैसे होंगे, डिप्लॉइड होंगे। लेकिन यहाँ पर हम नॉर्मल केस की तो बात कर ही नहीं रहे हैं, हम apomixis की बात कर रहे हैं। तो अब अपोगेमी में क्या आता है, अपोगेमी की वजह से क्या होता है बच्चों, आपका जो गैमेटोफाइट है, आपका जो गैमेटोफाइट है it is haploid in nature. तो यहाँ पर आपको फर्टिलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, फर्टिलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगा। डायरेक्ट आपका गैमेटोफाइट विदाउट फ्यूजन के सीड बना रहा है, आपका गैमेटोफाइट अपने आप में ही मैच्योर होके डायरेक्ट सीड फॉर्मेशन कर रहा है, डायरेक्ट स्पोरोफाइट बना रहा है। तो आपको यहाँ पर हेप्लॉइड सीड्स देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे, हेप्लॉइड सीड्स देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि भैया कौन से प्रोसेस में हमको हेप्लॉइड सीड देखने को मिलता है, तो आप बोलोगे अपोगेमी। और अगर आपको ऐसा पूछा गया कि कौन से प्रोसेस में डिप्लॉइड गैमेट देखने को मिलता है, क्योंकि गैमेट तो हेप्लॉइड होना चाहिए पर यहाँ पे हमको डिप्लॉइड देखने को मिल रहा है, तो ये होता है अपोस्पोरी की वजह से, उल्टा हो जाता है। और सीड डिप्लॉइड होना चाहिए पर यहाँ पे हमको हेप्लॉइड सीड मिल रहा है, तो ये होता है अपोगेमी की वजह से। अपोगेमी, अपोस्पोरी, ये दोनों के दोनों अपो अगैमोस्पर्मी का एग्जाम्पल है, यानी कि apomixis का एग्जाम्पल है। किसका है ये दोनों एग्जाम्पल, apomixis के एग्जाम्पल्स हैं ये, ठीक है। सो यस, I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ रहा है। यस, ड्रॉ पेन, हाँ, तो ये दोनों के दोनों apomixis के एग्जाम्पल है। अब हम थोड़ा सा थ्योरी देख लेते हैं, हमको apomixis में क्या बताया गया है, ठीक है।
तो although seeds in general are products of fertilization, देखो बेसिकली जनरली अगर हम देखें तो सीड्स कैसे बनते हैं, फर्टिलाइजेशन के वजह से बनते हैं। तो seeds are basic production of fertilization, but a few flowering plants such as some species of Asteraceae and grasses. देखो एस्टेरेसिए यानी कौन सी फैमिली है, Asteraceae is a family of sunflower. Asteraceae कौन सी फैमिली है, सनफ्लावर की फैमिली है। तो सनफ्लावर की जो फैमिली है उनमें हमको क्या देखने को मिलता है, कैसे टाइप का सीड फॉर्मेशन देखने को मिलता है, बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना फर्टिलाइजेशन के आपको सीड फॉर्मेशन देखने मिल रहा है। So in some plant species such as Asteraceae and grasses, they have evolved with a spe- special mechanism to produce seeds without fertilization. बिना फर्टिलाइजेशन के, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट के फर्टिलाइजेशन के बिना अगर समझो आपका एम्ब्रियो सैक जो है ये अपने आसपास के न्यूसेलर सेल्स की मदद से, ये अपने आसपास के न्यूसेलर सेल्स की मदद से, यहाँ पे समझो न्यूसेलर सेल्स हैं, ठीक है, कुछ न्यूसेलर सेल्स तो यूज हो गए, कुछ न्यूसेलर सेल्स जो बचे हैं, तो ये बिना फर्टिलाइजेशन के जब अपने न्यूसेलर सेल्स की मदद से या इंटीग्यूमेंट्स की मदद से जब ये डिप्लॉयड एम्ब्रियो बन जाता है या डिप्लॉयड सीड बन जाता है, या तो न्यूसेलस की मदद से या तो इंटीग्यूमेंट्स की मदद से, तो ऐसे प्रोसेस को हम बोलते हैं apomixis. What is food production without fertilization called? देखो बिना फर्टिलाइजेशन के जब फ्रूट प्रोडक्शन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, ये हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में ही पढ़ा था। बिना फर्टिलाइजेशन के हार्मोन्स की मदद से जब फूड प्रोडक्शन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स बोलते हैं, यानी पार्थेनोकार्पी बोलते हैं। ठीक उसी तरीके से बिना फर्टिलाइजेशन के जब सीड बनेगी तो उसको हम apomixis बोलते हैं। Thus apomixis is a form of asexual reproduction, और इसीलिए हमने यहाँ पर क्या लिखा था, apomixis is a form of asexual reproduction, ये इसीलिए लिखा था ना हमने। Okay, it is a form of asexual reproduction that mimics sexual reproduction. जैसे sexual reproduction में कैसे फाइनल प्रोडक्ट हमको सीड मिल रहा है, वैसे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी हमको सीड मिल रहा है, तो ये एक दूसरे की कॉपी कर रहे हैं, यानी apomixis में sexual reproduction की मिमिक्री की जा रही है, यहाँ पर हमको कॉपी देखने को मिल रही है, ठीक है। सो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मिमिक्री देखने को मिलता है लाइक sexual reproduction. देखो मतलब तो सीड मिलने से है, है ना। There are several ways of development of apomictic seeds. Apomictic seeds बनाने के बहुत सारे अलग अलग तरीके हैं। In some species the diploid egg cell is formed without reduction division, यानी कि आपका जो एग सेल है ये डिप्लॉइड एग सेल यानी कि डिप्लॉइड गैमेट, डिप्लॉइड गैमेट, तो बिना मियोसिस के, विदाउट रिडक्शन डिवीजन यानी कि विदाउट मियोसिस, बिना मियोसिस के अगर आपको आपका डिप्लॉइड गैमेट मिल रहा है तो मतलब हम कौन से टेक्निक की बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट, हम कौन से टेक्निक की बात कर रहे हैं, अपोस्पोरी की बात कर रहे हैं। ये देखो बिना मियोसिस के अगर हमको डिप्लॉइड गैमेट मिल रहा है, इधर देखो विदाउट मियोसिस अगर हमको डिप्लॉइड गैमेट मिल रहा है तो हम किसकी बात कर रहे हैं, अपोस्पोरी की बात कर रहे हैं। So sometimes without reduction division we get diploid egg cell and it develops into the embryo without fertilization. और ये diploid egg cell direct, direct hormonal changes के वजह से एम्ब्रियो बन जाएगा और जिसमें हमको डायरेक्ट फूड फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। More often as in many citrus and mango, देखो बहुत बार हमको क्या देखने को मिलता है।
सिट्रस स्पीशीज हो गया, मैंगो का स्पीशीज हो गया, और एक स्पीशीज आप यहाँ पर लिख सकते हो जो रेफरेंस बुक्स में आपको दिया गया है, ओपुनशिया। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग स्पीशीज होते हैं जैसे सिट्रस, मैंगो, ओपुनशिया। अलग अलग variety of varieties some of the nucellar cells surrounding the embryo sac start dividing, they protrude into the embryo sac and develop into the embryos. तो बहुत बार हमको क्या देखने को मिलता है, हमारे एम्ब्रियो सैक के बाजू बाजू में जो न्यूसेलर सेल्स थे, ये न्यूसेलर सेल्स एम्ब्रियो सैक के अंदर घुसते हैं और एम्ब्रियो बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो न्यूसेलर एम्ब्रियो मतलब क्या होता है, मैं आपको यही बता रही थी ना कि न्यूसेलर एम्ब्रियो मतलब क्या होता है। ये देखो यहाँ पे आपके न्यूसेलस की मदद से एंडोस्पर्म यूज होता है और एम्ब्रियो बनना स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसे केसेस में जब आपका न्यूसेलस ही एम्ब्रियो बनाने में हेल्प करता है तो उसको हम बोलते हैं अपोस्पोरी। बार बार देखो, बार बार हमको इधर पे अपोस्पोरी ही एक्सप्लेन किया जा रहा है। क्या एक्सप्लेन किया जा रहा है? अपोस्पोरी एक्सप्लेन किया जा रहा है, ठीक है। तो बहुत बार न्यूसेलर एम्ब्रियो की वजह से भी हमको, न्यूसेलस के सेल्स की वजह से भी हमको न्यूसेलर एम्ब्रियो मिलता है, इंटीग्यूमेंट्स के सेल्स की वजह से भी हमको एम्ब्रियो मिलता है। तो बेसिकली क्या बोला गया है, मैं आपको सिंपल भाषा में बताती हूँ, मुझे पता है बहुत सारा कंफ्यूजन हो गया है। जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का फ्यूजन नहीं होगा, डायरेक्ट फीमेल गैमेट अपने आप में ही अपना एम्ब्रियो बना लेगी, तो इसको हम बोलते हैं apomixis. इसको हम क्या बोलते हैं? Apomixis. बस इतना ही बोला गया है। अब ये हार्मोन्स के वजह से हो सकता है या उसके बाहर के न्यूसेलस के सेल्स के वजह से हो सकता है। देखो ये एम्ब्रियो सैक है, एम्ब्रियो सैक के बाहर जो न्यूसेलस के सेल्स होते हैं, मेल गैमेट के जगह ये न्यूसेलस के सेल ही आके इस एग को फर्टिलाइज कर देंगे, तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट सीड फॉर्मेशन देखने को मिलेगा बिना Sexual reproduction. इसको बोलते हैं apomixis. और कभी-कभी आपको क्या देखने को मिलता है Polyembryony में, in some species, in such species each ovule contains many embryos. तो कभी-कभी हमको क्या देखने को मिलता है कि एक ही ओव्यूल में बहुत सारे एम्ब्रियोज फॉर्म हुए हैं और जितने एम्ब्रियोज बने हैं उतनी ज्यादा सीड्स बनेंगी, जितने एम्ब्रियो बने हैं उतनी ही ज्यादा सीड्स बनेंगी। सो, इस प्रॉपर्टी को या occurrence of more than one embryo is in a seed is referred to as polyembryony. तो अगर आपको एक से ज्यादा एम्ब्रियो देखने को मिलता है, आपको अगर एक से ज्यादा एम्ब्रियो देखने को मिलते हैं तो उस टेक्निक को हम बोलते हैं Polyembryony. जैसे कि take out some seeds of orange and squeeze them. क्या बोला गया आपको, जब आप ऑरेंज के पल्प को स्क्वीज करोगे तो आपको एक ऑरेंज के पीस में बहुत सारे सीड्स देखने को मिलते हैं। तो ये सीड्स कैसे बने? Because of multiple embryo. तो जितना ज्यादा सीड उतना ज्यादा एम्ब्रियो, या जितना ज्यादा एम्ब्रियो उतना ज्यादा सीड। तो observe the many embryos of different size and shapes from each seed. हर एक सीड में हमको अलग अलग एम्ब्रियोज देखने को मिलेंगे। Now count the number of embryos in each seed. आपको हर एक फ्रूट के पल्प में बहुत सारे एम्ब्रियोज मिलेंगे और यही एम्ब्रियोज आगे जाके सीड्स बनाने वाले हैं, ठीक है। तो what will be the nature of apomictic embryo? Apomictic embryo, देखो यहाँ पर, देखो यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है, what would be the genetic nature of apomictic embryo. अब ये तो डिपेंड करता है ना कि कौन से टाइप का apomixis इसमें देखा जा रहा है, यानी कि ये अपोस्पोरी से बना है या अपोगेमी से बना है, उस हिसाब से इसमें हमको डिप्लॉइड या हेप्लॉइड एम्ब्रियोज देखने को मिल सकते हैं। And can they be called as clones? Yes, हम इनको क्लोन्स बोल सकते हैं क्योंकि इसमें Sexual reproduction तो हो नहीं रहा है, इसमें Sexual reproduction हो नहीं रहा है, जो भी रिप्रोडक्शन हो रहा है वो within the same parent cell हो रहा है, यानी कि एक ही गैमेट से हमको सीड या गैमेट्स देखने को मिल रहे हैं। सो हम इनको क्लोन्स बोल सकते हैं क्योंकि जो सीड हमको मिलती है वो आइडेंटिकल होती है पेरेंट्स को। Polyembryony के लिए देखो आपको यहाँ पर और एक डायग्राम बताती हूँ मैं। ये देखो, ये आपका मेगास्पोर फॉर्मेशन है और इसमें हमको क्या देखने को मिलता है कि आपके मेगास्पोर से जब नॉर्मल एक एम्ब्रियो डेवलप होता है तो उस एक एम्ब्रियो से एक सीडलिंग बनती है और एक प्लांट हमको देखने को मिलता है, एक प्लांटलेट हमको देखने मिलता है। लेकिन जब ये apomixis करके या फिर आप Polyembryony करके जब मल्टीपल एम्ब्रियोज बनाते हो, ये देखो न्यूसेलर एम्ब्रियो बन रहे हैं, कभी-कभी इंटीग्यूमेंट्स के एम्ब्रियो बनते हैं, इंटीग्यूमेंट के लेयर से एम्ब्रियोज अंदर डेवलप होने लग जाते हैं, तो इसकी वजह से आपको मल्टीपल सीड्स फॉर्मेशन देखने को मिलता है, पॉलीएम्ब्रियोनिक सीड फॉर्मेशन, जिसकी वजह से आपको मल्टीपल प्लांटलेट्स देखने को मिलते हैं। So this is an example of polyembryony. अब आगे देखो क्या बताया गया है, हाइब्रिडाइजेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा यूजफुल है फार्मर्स के लिए। हाइब्रिडाइजेशन में बेसिकली क्या होता है, हाइब्रिडाइजेशन में हम अलग-अलग, अ, फ्यूजन करके सीड्स बनाते हैं और हाइब्रिडाइजेशन की वजह से हमको फूड में, वेजिटेबल्स में बहुत सारी वैरायटी देखने को मिलती है। तो hybrid varieties of several of our food and vegetable crops are being extensively cultivated. Hybridization बहुत ज्यादा लेवल पे कल्टीवेट किया जा रहा है। Cultivation of hybrids has tremendously increased productivity. इस प्रोसेस के वजह से प्रोडक्शन में तो बहुत ज्यादा इंक्रीज होता है, देखो हाइब्रिडाइजेशन के वजह से प्रोडक्शन में बहुत ज्यादा इंक्रीज होता है, लेकिन इसका एक डिसएडवांटेज ये है कि हमको हर साल ये सीड बनाना पड़ता है। Every year we have to do this hybridization process which is very costly, which is very expensive technique. So cultivation of hybrids की वजह से प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हर साल ये हाइब्रिड सीड्स हमको प्रोड्यूस करने पड़ते हैं क्योंकि इनका शेल्फ लाइफ कम है। So if the seeds collected from hybrids are sown in the plants in the progeny will segregate and do not maintain hybrid characters. मतलब क्या बोला गया है, if the seeds collected from hybrids are sown, the plants in the progeny will segregate. होता क्या है कि समझो अगर एक बार आपने हाइब्रिड सीड यूज करके कोई प्लांट ग्रो किया तो अब उस प्लांट से जो नया प्लांट बना है, समझो आपने कोई हाइब्रिड सीड ली, हाइब्रिड सीड से आपने एक प्लांट ग्रो किया और इस प्लांट से अब जो नए सीड्स मिलेंगे ये न्यू सीड से आपको सेम हाइब्रिड प्लांट नहीं मिलेगा। तो अब ऐसे कंडीशन में हमको क्या करना पड़ता है, तो production of hybrid seeds is costly and hence the cost of hybrid becomes too expensive for the farmers. हर साल नया हाइब्रिड सीड बनाने बोला तो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा। So if these hybrids are made into apomixis, मतलब क्या बोला है, अगर apomixis की मदद से हम, हम इन हाइब्रिड सीड का Sexual reproduction ना करके, समझो हमने इन हाइब्रिड सीड का Sexual reproduction नहीं किया और इसमें से हमने विदाउट Sexual reproduction अगर ऐसा प्लांट ग्रो किया जिसके सीड्स को हम अपोमिक्टिकली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, कैसे रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, अपोमिक्टिकली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं बिना Sexual reproduction के, नो Sexual reproduction, तो हमको जो सीड्स मिलेंगी ये सीड्स सेम अपने पेरेंट के जैसे होंगी, यानी कि they will be identical to the hybrid seeds, क्योंकि नया कैरेक्टर तब मिलता है जब दो अलग-अलग गैमेट्स फ्यूज होते हैं। यहाँ पर हम Sexual reproduction कर ही नहीं रहे हैं, हम अलग-अलग गैमेट्स को फ्यूज कर ही नहीं रहे हैं। So if these hybrids are made into apomixis, यानी कि अगर हम इधर पे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करें तो there is no segregation of characters, तो हमको यहाँ पर सेग्रीगेशन देखने को ही नहीं मिलेगा, अलग-अलग कैरेक्टर्स देखने को ही नहीं मिलेंगे। Then the farmers can keep on using the hybrid seeds, और फिर हमारे फार्मर्स ये हाइब्रिड सीड्स काफी साल तक यूज कर सकते हैं बिना एक्सपेंसिव कॉस्ट को और ऐसे, अ, सदमे में आए, ठीक है। So the farmers can keep using these hybrid seeds to raise new crop year after year and he does not have to buy hybrid seeds every year. So हर साल नया हाइब्रिड सीड जरूर खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने पहले से कुछ हाइब्रिड सीड्स बना के प्रिजर्व कर दिए हैं, ठीक है। तो because of the importance of apomixis in hybrid seed industry, active research is going on in many laboratories. तो आप पूछते हो ना मैम साइंस में क्या स्कोप है, सो ये देखो apomixis, फार्मर्स का पैसा बचाने के लिए कितनी सारी कितनी सारी नई नई रिसर्च की जा रही है, कितनी सारे नए नए टेक्निक्स, अ, डिस्कवर किए जा रहे हैं। तो many research is going on in laboratories around the world to understand the genetics of apomixis. अभी भी ठीक तरीके से ये चीज हमको पता नहीं है कि ज-, अपोमिक्टिक एम्ब्रियो में क्या प्लोइडी लेवल होता है, उसका जेनेटिक नेचर क्या होता है, तो उसको समझने के लिए अभी भी, अभी भी काफी लार्ज स्केल में रिसर्च कैरी आउट किया जा रहा है to transfer apomictic genes into hybrid varieties. ये देखो, ये बोलना बहुत आसान होता है लेकिन इस प्रोसेस को कैरी आउट करना उतना ही डिफिकल्ट होता है। सो, इस प्रोसेस को ज्यादा से ज्यादा लार्ज स्केल में हम कर सके, परफॉर्म कर सके, इसीलिए बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स कैरी आउट किए जा रहे हैं हमारी इंडस्ट्री में, हमारे रिसर्च इंडस्ट्रीज में, और ताकि हमको जल्दी से जल्दी कोई ना कोई सक्सेसफुल रिजल्ट मिल सके और हमारे फार्मर्स की मदद हो सके। क्योंकि गवर्नमेंट का एक ही एम है, ह्यूमन वेलफेयर, है ना, ह्यूमंस का फायदा हो ऐसा कुछ करके दिखाओ। तो आई होप आपको अगेमोस्पर्मी, अपोस्पोरी, अपोगेमी, Polyembryony अच्छे से समझ में आया होगा। और इस तरीके से हमारा ये चैप्टर होता है खत्म। ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। थोड़ा सा सिलेबस स्लो चल रहा था लेकिन अब सिलेबस अपना तेज रफ्तार से दौड़ेगा, आई अश्योर यू दैट। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करो एंड मेंटी क्विज के लिए रेडी हो जाओ। हमारा अब फुल चैप्टर पे, फुल चैप्टर पे मेंटी होने वाला है। इस पूरे चैप्टर पे कुछ 25-30 क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे, एकदम नीट के पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे, ठीक है। कोई रैंडम क्वेश्चन नहीं लेंगे, सारे के सारे नीट के पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे, सो मजा आएगा। सारी updates के लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके रखो, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तब तक के लिए बने रहो gyanlab NCERT चैनल के साथ। मिलते हैं जल्दी। Bye bye everybody, take care, see you soon, all the best and happy Diwali.